Hello and welcome to the online platform of RAO'S ACADEMY FOR COMPETITIVE EXAMS, and I, Pragyaa Pandey, welcome you all to our very special series on Daily News Review. बात करते हैं आज के महत्वपूर्ण आर्टिकल्स के बारे में। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे FSSAI के द्वारा निकाले गए फूड सेफ्टी इंडेक्स के बारे में। चलिए देख लेते हैं पहला आर्टिकल यहाँ पर क्या बोल रहा है। रिसेंटली आपको पता होगा जो हमारा Food Safety and Standard Authority of India है, इन्होंने स्टेट फूड सेफ्टी इंडेक्स, जिसे हम यूजुअली SFSI के नाम से भी जानते हैं, इसको यहाँ पर रिलीज़ कर दिया है। और 2023 का जो स्कोर है ये बहुत ही ज़्यादा एक वार्निंग अलार्मिंग साइन की तरह है, क्योंकि फूड सिक्योरिटी को लेकर स्टेट्स का जो परफॉर्मेंस है वो 2019 के मुकाबले 2023 में अगर हम देखें तो ये बहुत बुरे तरीके से डिक्लाइन हुआ है। डिक्लाइन अगर हम स्टेट वाइज बात करें तो आपको ऐसा समझना होगा, महाराष्ट्र ने यहाँ पर एक स्टीप फॉल लिया है जिसमें इन्होंने स्कोर किया था 74 इन 2019, लेकिन वहीं अगर हम 2023 की बात करें तो इनका स्कोर आपको देखने मिलेगा 45। वहीं अगर हम बिहार की बात करें तो इनका स्कोर हो गया है 20.5, जो कि पहले आपको 46 देखने के लिए मिला था। Now the questions come, what is this state food safety index और हम इसके बारे में क्यों डिस्कस कर रहे हैं। देखिए, स्टेट फूड सेफ्टी इंडेक्स के बारे में अगर हम बात करें तो FSSAI के द्वारा इसको 2018-19 के आसपास इसको यहाँ पर लॉन्च किया गया था। इस समय अगर हम बात करें तो जो पहला वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे था सेवेंथ जून 2019, उसी के साथ उसी की लाइन को मैच करते हुए पहला state food safety index launch किया गया था। इम्पॉर्टेंट क्यों, लॉन्च कौन करता है? तो जैसा मैंने आपको बताया FSSAI इसको यहाँ पर लॉन्च करता है ताकि जो परफॉर्मेंस है स्टेट की उनको पांच सिग्निफिकेंट पैरामीटर्स के आधार पर देखा जा सके। ये पैरामीटर्स होते हैं हमारे human resource and institutional data, compliance, food testing, infrastructure and surveillance, training and capacity building and consumer empowerment. अगर हम इस इंडेक्स की बात करें तो ये क्वांटिटेटिव भी होता है, ये क्वालिटेटिव भी आपको यहाँ पर नेचर में देखने मिलेगा। और स्टेट्स और यूटीज़ को क्या फूड सेफ्टी से रिलेटेड उनका इंडेक्स है, क्या उनका परफॉर्मेंस है और क्या यहाँ पर करने की आवश्यकता है, इन सारी चीज़ों को बताने का काम इस पर्टिकुलर इंडेक्स के द्वारा किया जाता है। इसी के साथ यहाँ पर एक नया पैरामीटर भी ऐड किया है, आप याद रखेंगे, which is the improvement in SFSI rank. इसको यहाँ पर ऐड किया गया है ताकि जो जितने भी स्टेट्स हैं, यूटीज़ हैं, इनके जो परफॉर्मेंस है प्रीवियस ईयर को लेकर उसकी इम्प्रूवमेंट की लिस्ट भी यहाँ पर रिलीज़ की जा सके। ऑल राइट, चलिए आगे समझ लेते हैं food safety and standard authority of India के बारे में। सो एफ एस एस ए आई की अगर हम बात करें, एक स्टैट्यूटरी बॉडी हो जाती है जिसे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने food safety act, food safety and standard act 2006 के तहत यहाँ पर इस्टेब्लिश किया है। इसके अगर हम इन्फोर्समेंट में आने की बात करें तो 2011 से ये यहाँ पर आपको फोर्स में देखने के लिए मिल जाएगी। और जितना भी फूड सेफ्टी से रिलेटेड जो स्टैंडर्ड्स होते हैं, क्या रेगुलेशन होने चाहिए और जितने भी सुपरविजन करने की आवश्यकता उन सभी के लिए रिस्पॉन्सिबल बॉडी के रूप में यहाँ पर काम करता है। एफ एस एस ए आई की अगर हम बात करें तो साथ ही ये एक साइंटिफिक स्टैंडर्ड क्रिएट करता है, क्या फूड, अ, मैन्युफैक्चरिंग के लिए क्या तरीके अपनाए जाने चाहिए, स्टोरेज, डिस्ट्रीब्यूशन, सेल, इन सारी चीज़ों से रिलेटेड जितनी भी इंफॉर्मेशन है, टर्म्स एंड कंडीशन है, रेगुलेशन है, इन सभी के बारे में भी यहाँ पर एफ एस एस ए आई भी आपको काम करता हुआ नज़र आएगा। अलॉन्ग विद that जितने भी रजिस्ट्रेशन होते हैं फूड बिजनेसेस के लिए, आपने कई बार कोई सामान आप खरीदते हैं, आप उसके पीछे देखते होंगे कि एफ एस एस ए आई का एक लोगो बना होता है, तो इन सभी के लिए रजिस्ट्रेशन देने का काम भी यहाँ पर एफ एस एस ए आई करता है। क्या एडिटिव्स ऐड किए जा रहे हैं, फूड न्यूट्रिशन क्या है, सडन इंस्पेक्शन करना, टेस्टिंग करना, सर्वेलेंस करना भी इसी के अंदर आता है। अलॉन्ग विद that अगर एफ एस एस ए आई के द्वारा डिसाइड किए गए किसी भी नॉर्म्स को कोई यहाँ पर फॉलो नहीं करता है तो उनके खिलाफ जितनी भी एक्शंस लेने होते हैं वो लेने की भी रिस्पॉन्सिबिलिटी इसी पर्टिकुलर बॉडी की होती है। चलिए बात करते हैं अगले आर्टिकल के बारे में। काफ़ी अच्छा आर्टिकल है और इसको हम पढ़ने क्यों वाले हैं, देखिए वर्ल्ड बायोस्फीयर रिजर्व डे के बारे में कारण समझ लिए, समझ लीजिए। 3 नवंबर आज ही का दिन जिसे हम वर्ल्ड बायोस्फीयर रिजर्व डे के रूप में यहाँ पर सेलिब्रेट करते हैं। This is the second time since its launch. हम यहाँ पर बात करने वाले हैं बायोस्फीयर रिजर्व्स की। देखिए अगर हम पूरी दुनिया में देखें तो बायोस्फीयर एक प्रोटेक्टेड रिजर्व्स की तरह काम करते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं क्योंकि ये सभी का एक जो आपको कल्चर देखने के लिए मिलता है, जो लोग हैं, फ्लोरा फौना और सभी यहाँ पर एक ही पैराफेरी में किस तरीके से रह रहे हैं, किस तरीके से ये हमारे एनवायरनमेंट के लिए, हमारे जो, हमारी इकोलॉजी के लिए इम्पॉर्टेंट है, उसका एक बहुत बड़ा सिग्नल ये होते हैं। ऐसे में जो हमारी सिंगल यूज़ प्लास्टिक है इनका इस्तेमाल बढ़ता जा रहा है क्योंकि 80% जो टूरिज़्म है ये कहीं ना कहीं कोस्टल एरियाज़ के आसपास आपको देखने के लिए मिलता है। रिजल्ट इनटू जैसे ही आप कोस्टल एरियाज़ पे घूमने के लिए जाते हैं, हम यूजुअली बॉटल्स, वाटर बॉटल्स हो जाते हैं, प्लास्टिक बैग्स हो जाते हैं, चिप्स के पैकेट हो जाते हैं, इनको यहाँ पर थ्रो कर देते हैं और ऐसे में जो बायोस्फीयर्स हैं ये डैमेज होते हैं। अब यहाँ पर एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल दिया है Sao Tome and Principe in Africa. यहाँ पर क्या किया गया है, स्कूल चिल्ड्रंस को जब भी ये कहीं पे किसी ट्रिप पे जाते हैं तो इनको स्टेनलेस स्टील के बॉटल्स दिए जाते हैं, सो that जो डेली प्रोडक्शन और कंजम्पशन है सिंगल यूज़ प्लास्टिक का ये यहाँ पर कम हो सके।
ऐसे में यूनेस्को ने, जिसे हम United Nation Educational Scientific and Cultural Organization बोलते हैं, जब भी ये बायोस्फीयर को यहाँ पर एक प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती है, that means ये एक मूवमेंट दिखाने की कोशिश कर रहे हैं पॉल्यूशन को कम करने के लिए, क्लाइमेट रेजिलियंस को बढ़ाने के लिए, साथ ही लैंड, कोस्टल और मरीन इकोसिस्टम में एक सिमिलैरिटी क्रिएट करने के लिए यहाँ पर काम किया जा रहा है। सो यूजुअली हमें एक चीज़ समझ लेनी चाहिए यहाँ पर कि बायोस्फीयर रिजर्व्स आखिर होते क्या हैं। तो देखिए, कोई भी एक ऐसा कल्चरल या नेचुरल लैंडस्केप जो कि आपके टेरेस्ट्रियल, कोस्टल या मरीन इकोसिस्टम में यहाँ पर मौजूद होता है, जिसके अंदर एक इकोनॉमिक और सोशल डेवलपमेंट को बैलेंस दिखाना होता है, जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स होते हैं, चाहे हम फ्लोरा फौना की बात करें, इन सभी को प्रोटेक्शन देने के लिए यहाँ पर यूनेस्को के द्वारा किसी पर्टिकुलर एरिया को बायोस्फीयर रिजर्व के अंदर डिक्लेयर कर दिया जाता है, राइट। That means इसमें सारी लोकल कम्युनिटी, सारा बायोडाइवर्सिटी को प्रोटेक्ट करने का भी काम यहाँ पर किया जाता है। आज की डेट में अगर हम देखें तो जितने भी बायोस्फीयर रिजर्व हैं, जैसे जैसे क्लाइमेट यहाँ पर चेंज होता जा रहा है, जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ता जा रहा है, ऐसे में जो जितने भी बायोस्फीयर रिजर्व हैं ये कार्बन को यहाँ पर कार्बन सिंक के लिए बहुत अच्छे से काम करते हैं, कार्बन पूल का बहुत अच्छे से काम करते हैं। कारण क्यों, हमको पता है कि भाई जो हमारे फॉरेस्ट होते हैं, जो हमारी ओशन वाटर बॉडीज़ होती हैं, ये एक तरीके का नेचुरल पूल क्रिएट करते हैं to take all the carbon, right. इसीलिए इम्पॉर्टेंट हो जाता है कि हम इनको प्रोटेक्ट करें और पूरा फोकस यहाँ पर दिया जा रहा है सिंगल यूज़ प्लास्टिक के लिए। देखिए, रिसेंटली एक बहुत अच्छा इनिशिएटिव भी लिया गया था जब हम बात कर रहे हैं मन्नार की, गल्फ ऑफ मन्नार की, यहाँ पर जो कि बायोस्फीयर रिजर्व ट्रस्ट के अंदर आता है, इनको एक अवार्ड दिया गया था which is the Michel Battersea award. कारण क्यों, सिंगल यूज़ प्लास्टिक के लिए यहाँ पर चेक पॉइंट्स बनाए गए हैं ताकि कोई भी व्यक्ति यहाँ पर किसी भी व्हीकल में प्लास्टिक की चीज़ों को लेकर यहाँ पर नहीं जा सके। रिजल्ट इनटू जो इकोसिस्टम है ये प्रोटेक्ट होगा, नेचर हमारी प्रोटेक्ट होंगी, ओसेज हमारे यहाँ पर प्रोटेक्ट होंगे, डिफॉरेस्टेशन कम से कम हमें देखने के लिए मिलेगा। चलिए आगे अगर हम बात करें तो भाई हम किस जगह को यहाँ यूजुअली बायोस्फीयर की कैटेगरी में लेते हैं, हमको ये भी समझना होगा, या इनके काम क्या है। देखिए, सबसे पहले अगर आप बायोस्फीयर का फंक्शन समझना चाह रहे हैं तो ये कंजर्व करते हैं जेनेटिक रिसोर्स को, स्पीसीज को, इकोसिस्टम को और लैंडस्केप को। हम अगर इनके डेवलपमेंट फंक्शंस के बारे में बात करें, आप याद रखेंगे सी डी एल, ठीक है। अगर हम डेवलपमेंटल फंक्शंस के बारे में बात करें तो सस्टेनेबल और इकोनॉमिक, इकोनॉमिक डेवलपमेंट को बढ़ाना, सस्टेनेबल ह्यूमन लाइफ को प्रमोट करना इनका काम होता है। लॉजिस्टिक सपोर्ट की बात करें तो ये सपोर्ट देते हैं रिसर्च और एनालिसिस के लिए, कंजर्वेशन और सस्टेनेबल डेवलपमेंट के लिए, और इसी के तहत यहाँ पर एक जोनल सिस्टम क्रिएट किया जाता है ताकि एक म्यूचुअल रीइंफोर्समेंट क्रिएट किया जा सके, और ये रीइंफोर्समेंट क्रिएट किया जाता है तीन तरीके से। सबसे पहले आपको यहाँ पर एक कोर जोन बना दिया जाएगा, बफर जोन क्रिएट कर दिया जाएगा और एक ट्रांजिशन जोन क्रिएट कर दिया जाएगा। For example, this is the area, okay, so suppose this is the core zone, right. उसके बाद एक और एरिया क्रिएट कर दिया जाएगा, this will be the buffer zone and the outer area will be the transition zone. अगर हम इस कोर जोन की यहाँ पर बात करें तो ये एक हैबिटेट प्रोवाइड करता है, पूरी तरीके से सिक्योर होता है, प्रोटेक्टेड होता है और यहाँ पर जितना भी इकोसिस्टम है इसको प्रिजर्व किया जाता है, राइट। तो जितनी भी स्पीशीज़ हैं, जेनेटिक्स हैं, इनके अलग-अलग वेरिएशंस हमको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाते हैं। चाहे आप वाटर की बात करें, फ्लोरा, फौना, एयर, सॉइल, सभी को जितना भी बायोटा है आपके इकोसिस्टम में उस सभी को कोर जोन में अगर वो आ रहा है तो उसको प्रोटेक्शन दिया जाता है। सेकेंड अगर हम बात करें तो हमें एक बफर जोन देखने मिलता है जो कि कोर जोन के चारों तरफ होता है। यहाँ पर जो लोग होते हैं ये हार्मनी से रहते हैं नेचर के साथ। That means ये एक ऐसे जोन की तरह यहाँ पर, अ, एक एरिया प्रोवाइड करता है जहाँ पर जितनी भी इकोलॉजिकल प्रैक्टिस है वो बिना किसी भी चीज़ को नुकसान पहुँचाए, बिना भी प्रोटेक्टेड साइट को नुकसान पहुँचाए, उसे यहाँ पर कंडक्ट किया जा सके। That means यहाँ पर आप देखेंगे तो साइंटिफिक रिसर्च, मॉनिटरिंग, ट्रेनिंग और एजुकेशन के लिए सारी व्यवस्थाएं की जाती हैं। और लास्टली हमारे पास आता है ट्रांजिशन जोन, जो कि पार्ट होता है रिजर्व का, जहाँ पर इंपॉर्टेंट एक्टिविटीज़ के लिए परमिशन दी जाती है, इकोनॉमिक और ह्यूमन डेवलपमेंट के लिए, इकोनॉमी, इकोनॉमी टूरिज्म के लिए यहाँ पर परमिशन आपको देखने के लिए मिल जाएगी। ऑल राइट, चलिए इसी को ध्यान में रखते हुए हमें एक और चीज़ समझनी है कि जब हम बायोस्फीयर रिजर्व्स की बात करते हैं तो सबसे पहले हमें देखना होगा इंडिया और इंडिया में आने वाले बायोस्फीयर रिजर्व्स। सबसे पहला बायोस्फीयर रिजर्व जो इंडिया में यहाँ पर डिक्लेयर किया गया था, it is the Nilgiri biosphere reserve, जिसे 1986 में बायोस्फीयर रिजर्व का पार्ट बनाया गया था। Wayanad, Nagarhole, Bandipur, Mudumalai, Nilambur, Silent Valley, Siruvani hills, ये सभी इसका पार्ट आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। इसके बाद अगर हम सेकंड की बात करें तो it is the Nanda Devi, 1988 में इसको यहाँ पर फॉर्म किया गया था। अलॉन्ग विद that अगर हम एमपी में यहाँ पर जाने की कोशिश करें कि मध्य प्रदेश में आपकी कितने, अ, बायोस्फीयर रिजर्व साइट है, तो सबसे पहले आपको देखने मिल जाएगा पचमढ़ी, जिसको डिस्कवर किया गया, जिसको डिस्क्लोज किया गया था 1999 में। अलॉन्ग विद that पन्ना, जिसे रिसेंटली, जो सबसे रिसेंटली एडिशन बोला जाता है, 2011 में इसका पार्ट बनाया गया था। इसी के अलावा कई बार मैन एंड बायोस्फीयर रिजर्व्स के बारे में भी यहाँ पर बात की जाती है। तो देखिए मैन एंड बायोस्फीयर रिजर्व्स को अगर हम देखें तो इसके अंदर भी हमारी कुछ पर्टिकुलर साइट्स हमें देखने के लिए मिल जाएंगी।
बट उसके पहले आपको जानना ज़रूरी है कि आखिर ये एम ए बी प्रोग्राम होता क्या है। 1971 में UNESCO man and biosphere reserve programme को यहाँ पर शुरू किया गया। ये एक इंटरगवर्नमेंटल साइंटिफिक प्रोग्राम है जिसका मुख्य उद्देश्य होता है साइंटिफिक बेसिस पर एक ह्यूमन और एनवायरनमेंट के बीच में रिलेशनशिप क्रिएट करना। That means यहाँ पर एक combined natural and social activities की जाती हैं इकोनॉमिक और एजुकेशन इम्प्रूवमेंट के लिए, ह्यूमन लाइफ को अच्छा बनाने के लिए, साथ ही ये समझाने के लिए कि किस तरीके से हम इकोलॉजी अपने एनवायरनमेंट के साथ कुछ प्रॉफिट्स को यहाँ पर शेयर करते हैं। और उसी को ध्यान में रखते हुए हमारी जो स्टेट गवर्नमेंट्स हैं ये मैनेजमेंट एक्शन प्लान जिसे यूजुअली मॉनिटर किया जाता है सेंट्रल एमएबी कमेटी के द्वारा, उसको फॉलो करते हैं। ऐसे में अगर हम एमएबीज़ की बात करें तो आप अगेन याद रखिएगा कि इस प्रोजेक्ट के अंतर्गत सबसे पहले नीलगिरी को 2011 में एमएबी प्रोग्राम का पार्ट बनाया गया। इसके अलावा गल्फ ऑफ मन्नार, सुंदरबन, नंदा देवी, फिर आपको इम्पॉर्टेंटली, वेरी इंपॉर्टेंटली पचमढ़ी को 2009 में यहाँ पर एमएबी प्रोग्राम का पार्ट बना लिया गया और रिसेंटली पन्ना बायोस्फीयर रिजर्व जो है इसको 2020 में एमएबी प्रोग्राम का पार्ट बना लिया गया था। चलिए, I hope यहाँ तक आपको सारी चीज़ें क्लियर हो चुकी होंगी। चलिए, इसी के साथ एक और इम्पॉर्टेंट पॉइंट मैं आपको बताना चाहती हूँ कि 2021 में, ठीक है, 2021 में यूनेस्को ने world's first 5 country biosphere reserve को यहाँ पर, अ, डिस्क्लोज कर दिया। और इन 5 कंट्रीज़ की अगर हम बात करें तो इसके अंदर आपको देखने मिल जाएगा स्पेन, और, अ, सॉरी, इसमें आपको देखने मिल जाएगा Austria, Slovenia, Croatia, Hungary and Serbia. इसे 5 कंट्री का बायोस्फीयर रिजर्व बोला जाता है, जिसके अंदर 2,50,000 से भी ज़्यादा बर्ड्स को प्रोटेक्ट किया जाएगा, लगभग 150 से भी ज़्यादा ब्रीडिंग पेयर्स को यहाँ पर प्रोटेक्शन दिया जाएगा। इसके एरिया की बात करें तो 2000 साइट्स इसके अंदर इंक्लूड की गई हैं। Okay, so this you have to remember. 2021 में 5 कंट्रीज़ को मिलाकर यहाँ पर पहला 5 कंट्री बायोस्फीयर रिजर्व क्रिएट किया गया है, जिसमें आपको ऑस्ट्रिया, ठीक है, आपको स्लोवेनिया, आपको Croatia, Croatia, then Hungary and Serbia आपको इसका पार्ट देखने के लिए मिल जाएगा। चलिए बात करते हैं अगले आर्टिकल के बारे में। देखिए, National Council of Educational Research and Training, which is the NCERT, इन्होंने यहाँ पर एक बहुत अच्छा स्टेप लिया है ताकि वोटर अपैथी को क्रिएट किया जा सके यंग सिटीजन्स के अंदर। इसीलिए एक कंटेंट ऑन इलेक्टोरल लिटरेसी को यहाँ पर इंट्रोड्यूस किया जाएगा इन दी टेक्स्ट बुक। आगे आने वाले सालों में 6 से 12वीं की जितनी भी किताबें होंगी इसके अंदर आप देखेंगे इलेक्टोरल लिटरेसी टेक्स्ट बुक्स यहाँ पर रिलीज़ की जाएंगी, ताकि इलेक्ट, जो हमारे इलेक्शंस होते हैं उनको ध्यान में रखते हुए एक अवेयरनेस यहाँ पर क्रिएट की जा सके।
अब ये इंपॉर्टेंट क्यों हो जाता है? देखिए, ये जो इनिशिएटिव हैं इनको कहीं ना कहीं टीचर ट्रेनिंग और स्टूडेंट ट्रेनिंग के बेनिफिट से यहाँ पर रखा गया है ताकि क्लासरूम में इलेक्टोरल लिटरेसीज को बढ़ाया जा सके। और इसके लिए मदद ली जाएगी हमारे ई एल सीज, जिन्हें हम बोलते हैं इलेक्टोरल लिटरेसीज क्लब की, जिनको यहाँ पर इस्टेब्लिश किया जाएगा स्कूल और कॉलेजेस में ताकि वोटर अवेयरनेस को बढ़ाया जा सके। होगा क्या, यहाँ पर स्टूडेंट्स को एनकरेज किया जाएगा कि ये वोटिंग एजुकेशन में और इन सारी चीज़ों में पार्टिसिपेट लें। एक मैकेनिज्म क्रिएट किया जाएगा जहाँ पर आपको वोटर आईडीज कार्ड यहाँ पर बनवाए जाएंगे स्टूडेंट्स के जैसे ही वो 18 साल को क्रॉस करते हैं। अलॉन्ग विद that ELC की मदद से ही जो बच्चे हैं इनके अंदर इस तरीके का एटीट्यूड लेकर आया जाएगा, इस तरीके की चीज़ें लेकर आई आई जाएंगी कि अपने कॉलेज स्कूल लेवल से ही कॉलेज लेवल तक आते आते यहाँ पर इस चीज़ों के लिए सीख जाएंगे। अगर हम स्कूल लेवल पर ई एल सीज क्लब की बात करें तो यहाँ पर जो फ्यूचर वोटर्स हैं लाइक नाइन टू ट्वेल्थ के जितने बच्चे हैं 14 से 17 साल के, उनको इसका मेंबर बनाया जाएगा अगर हम स्कूल लेवल पर बात कर रहे हैं। वहीं अगर हम कॉलेज लेवल पर बात कर रहे हैं तो यहाँ पर जो नए वोटर्स हैं उनको यहाँ पर इन्वॉल्व किया जाएगा, that mean 18 से 21 साल के लोगों को। इसी के अलावा चुनाव पाठशाला भी यहाँ पर बनाई जाएगी पोलिंग स्टेशंस के बाद B S B L Os के पास, जिनके अंदर चुनाव पाठशाला में इन बच्चों को यहाँ पर भेजा जाएगा सो that ये अपने आप को एजुकेट कर सके फॉर the जो ऐसे लोग जो कि स्कूल नहीं जाते हैं, जो बच्चे जो स्कूल नहीं जा पाए, उनको भी इसके बारे में शिक्षित करने के लिए चुनावों के बारे में चुनाव पाठशाला को यहाँ पर क्रिएट किया जाएगा। Along with that voter awareness forum यहाँ पर क्रिएट किया जाएगा, इसको डेवलप किया जाएगा ताकि हम वोटर अवेयरनेस यहाँ पर जो हमारे एम्प्लॉय हैं, जो हमारे यहाँ बच्चे हैं, उन तक इसको पहुँचा सकें। चलिए चलिए बात करते हैं अगले आर्टिकल के बारे में। और यहाँ पर हमें समझना होगा कार्बन बॉर्डर एडजस्टमेंट मैकेनिज्म जो कि यूरोपियन यूनियन ने यहाँ पर लगाया हुआ है और इसी की वजह से इंडिया को बहुत भारी भरकम कार्बन टैक्स का कार्बन टैक्स को झेलना पड़ रहा है। चलिए, अगर मैं आपको इसका एक शॉर्ट इंट्रोडक्शन देना चाहूँ तो सी बी ए एम जो फिट 55 इन 2030 जो ई यू का एक पैकेज है, इसके अंदर आपको देखने के लिए मिलेगा, which means यहाँ पर यूरोपियन यूनियन प्लान कर रही है कि वो अपने ग्रीन हाउस गैस एमिशन को 55% तक यहाँ पर रिड्यूस कर दे बाय 2030, जो कि 1990 के लेवल्स को यहाँ पर कंपेयर किया जा रहा है। और इसी सी बी ए एम के अंतर्गत यहाँ पर एक टूल, एक मैकेनिज्म लेकर आया गया है कार्बन एमिशन को कंट्रोल करने के लिए, जिसे हम कार्बन बॉर्डर एडजस्टमेंट मैकेनिज्म बोल रहे हैं। इसका इम्प्लीमेंटेशन यहाँ पर किस तरीके से होगा, क्या ऑब्जेक्टिव्स हैं, इसके बारे में हम समझ चुके हैं। Now we have to understand कि आखिर इसका इंडिया पे क्या इम्पैक्ट करने वाला है।
देखिए, इंडिया जो कि यूजुअली एक्सपोर्ट करता है अपने आयरन, स्टील, एल्यूमिनियम प्रोडक्ट को टू यूरोपियन यूनियन, ऐसे में जो यूरोपियन यूनियन का बोलना ये है, अगर आप यहाँ पर बॉर्डर क्रॉस करके यहाँ पर सामान बेचने के लिए आ रहे हैं, then you have to face extra scrutiny under the mechanism. That means आपका जितना कार्बन फुटप्रिंटिंग होगी उतना ही टैक्स आपको देने के लिए पड़ेगा। रिजल्ट इनटू जितनी भी यहाँ पर चीज़ें हैं वो यहाँ पर महंगी हो जाएंगी और इंडिया को इसकी वजह से बहुत ही ज़्यादा लॉस का सामना करना पड़ सकता है। चलिए थोड़ा सा और डिटेल में समझ लेते हैं कि आखिर होने क्या वाला है। अब देखिए, सबसे पहले इन्होंने बोला कि हम कार्बन प्राइसिंग के बारे में बात करेंगे। That means car C B M A के अंदर कार्बन प्राइसिंग का मतलब क्या होगा, जितना भी इम्पोर्टेड गुड है उसको यहाँ पर असेस किया जाएगा, उसकी कार्बन प्राइस कितनी है ये देखा जाएगा और इसके ऊपर जो भी उसका कार्बन फुटप्रिंटिंग है ये लगाया जाएगा। और इसी को लेकर देखिए इंडिया को एक तकलीफ है कि भाई जो कार्बन फुटप्रिंटिंग आप अपने यहाँ बात कर रहे हैं, एक अनफेयर कार्बन प्राइसिंग की आप बात कर रहे हैं, because it can not be same in India and in Europe because of the different circumstances. यहाँ पर अब देखिए होता क्या है यूजुअली कि बहुत सारे लोग अपने यहाँ जो टैक्स है, कार्बन लीकेज जिसे हम बोलते हैं, उसको भी समझ लीजिए। जो ईयू के आसपास के क्षेत्र हैं, यहाँ की जो इंडस्ट्रीज़ हैं ये अपनी इंडस्ट्री को छोड़कर क्रॉस बॉर्डर कहीं और प्लांट लगा लेती हैं, ताकि कार्ब जो ईयू के बहुत ही स्ट्रॉन्ग टैक्सेस हैं, स्ट्रिक्ट कार्बन प्राइसिंग और इमिशन के जो रेगुलेशन हैं उनसे बचा जा सके। ऐसे में यूरोपियन यूनियन ने डिसाइड किया है कि भाई ये जो क्रॉस बॉर्डर की वजह से कार्बन लीकेजेस होता है इसको प्रिवेंट करना है। So for example by imposing this particular carbon tax on import, what EU is aiming for कि भाई अगर आप कहीं पर भी जा रहे हैं लेकिन if you are you know you are importing particular thing और exporting particular thing again in the Europe, then you have to pay certain tax. साथ ही यहाँ पर मेजर फोकस है ग्रीन ट्रांजिशन को क्रिएट करना, क्लाइमेट मिटिगेशन से निपटने के लिए काम करना। Although it's a complex implementation, but इसी की वजह से ग्लोबल ट्रेड बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट हो रहा है, स्पेशली ट्रेड बैरियर्स या डिस्क्रिमिनेटरी मेजर भी इसको माना जा रहा है। और इसी की वजह से इंडिया जो है वो बहुत ही ज़्यादा सफ़र कर रहा है because of this adjustment. क्यों? क्योंकि इंडिया में जो आपका आयरन और स्टील प्रोडक्शन जैसी एल्यूमिनियम प्रोडक्शन है, ये यहाँ पर लगातार इनको सर्टिफिकेट परचेज करना होगा कि भाई ये हमारा कार्बन फुटप्रिंटिंग है और उसको डिसाइड किया जाएगा ईयू के नॉर्म्स के आधार पर। रिजल्ट इनटू जो कार्बन टैक्स है, जो कंसाइनमेंट्स होंगे जैसे आपकी steel, aluminium, cement, fertiliser, hydrogen, electricity, इन पर भी 2026 से ईयू बोल रहा है कि हम कार्बन टैक्स लेंगे। ऐसे में इंडिया का जो एक्सपोर्ट है वो बहुत ही बुरे तरीके से हैम्पर होगा। ऑल राइट, चलिए Now I have one question for you. आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि इंडिया कौन से ऐसे मेजर्स ले सकता है जिसकी वजह से वो सी बी ए एम को, अ, से मिटिगेट कर सके। एक ऑप्शन मैं आपको दे सकती हूँ which is the decarbonisation principle. एक ऑप्शन आपके पास हो जाएगा ट्रांसफ़र ऑफ ग्रीन टेक्नोलॉजी। एक और ऑप्शन आपके पास हो जाएगा ई यू टैक्स, अ, फ्रेमवर्क के साथ यहाँ पर नेगोशिएशंस करना, एटसेट्रा एटसेट्रा। चलिए moving on to the next article of the day, और हम यहाँ पर बात करने वाले हैं city of music and city of literature. Yes, we are talking about the Gwalior and Kozhikode. Recently United Nation Educational Scientific and Cultural Organization के द्वारा एडिशन किया गया है 55 न्यू सिटीज़ का in the Creative Cities Network, which is also known as United Nations Creative Cities Network. इसको भी समझेंगे आ-, आराम से, लेकिन उसके पहले हमें जानना होगा कोझिकोड जो कि केरल में सिचुएटेड सिटी है, इसको नाम दिया गया है सिटी ऑफ लिटरेचर, और ग्वालियर जो कि मध्य प्रदेश की सिटी है, इसको नाम दिया गया है सिटी ऑफ म्यूजिक। इन दोनों को समझने के पहले आपके पास और भी बहुत सारी सिटीज़ हैं जिनको अलग-अलग तरीके के रिकॉग्निशन मिले हैं, पहले उनकी लिस्ट यहाँ पर आप देख लीजिए। जैसे आपको देखने मिलेगी Varanasi, which is the creative city of music, along with the Chennai, it is also the city of music. Bengaluru again the music, Gwalior भी आपको म्यूजिक में देखने मिलेगा। बट कोझिकोड जो है ये लिटरेचर के लिए पहली सिटी है। Hyderabad is for the gastronomy, Mumbai everyone knows for the film, and Srinagar for the crafts and folk art. तो पहले तो आप इन चीज़ों को यहाँ पर याद रखेंगे। चलिए बात कर लेते हैं अगर हम कोझिकोड के बारे में, तो कोझिकोड देखिए पहली सिटी है इंडिया की जिसको प्रेस्टिजियस टाइटल मिला है सिटी ऑफ लिटरेचर यूनेस्को के द्वारा। कारण समझिए क्यों, क्योंकि बहुत सारा प्रोमिनेंट राइटअप्स हमें यहाँ पर देखने मिले हैं, बहुत सारे इंपॉर्टेंट कल्चरल फिगर्स आपको देखने मिलेंगे। हिस्टोरिकल सिग्निफिकेंट की बात करें तो पहला मलयालम जो नोवेल है which is the Kundalata, ठीक है, उसको भी यहीं पर ऑथर्ड किया गया था 1887 में। अलॉन्ग विद that अगर हम कोझिकोड की बात करें तो केरला में सिचुएटेड है। यहाँ पर केरला लिटरेचर फेस्टिवल भी मनाया जाता है जिसके अंदर लार्जेस्ट जो लिटरेरी गैदरिंग्स होती हैं एशिया की वो हमें देखने के लिए मिलेगी। कोझिकोड की बात करें तो 500 से भी ज़्यादा लाइब्रेरी की ये एक सिटी है। बहुत सारे रिनाउंड राइटर्स यहाँ से आपको देखने के लिए मिलेंगे। एस के पुट्टिकट जो कि मोस्ट सेलिब्रेटेड राइटर यहाँ पर माने जाते हैं, and many more. Along with that हमें बात करनी होगी ग्वालियर के बारे में, जो everyone knows it is famous because of the great Tansen. ठीक है, तानसेन की क्यों हम यहाँ पर बात करें, तानसेन जिनका ओरिजिनल नेम रामतनु पांडे है, ग्रेटेस्ट म्यूजिशियन कहे जाते हैं। आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि ये एक पर्टिकुलर राग गाते थे जिससे दिए भी जल जाते थे, उस राग का नाम क्या है। इनकी इंपॉर्टेंस क्यों है, ये अकबर के 9 ज्वेल्स में यहाँ पर शामिल थे। ग्वालियर घराना से ये बिलोंग करते हैं। अलॉन्ग विद दैट जो सबसे बड़ा एनुअल म्यूजिकल फेस्टिवल होता है इंडिया का, which is the Tansen Sangeet Samaroh, वो भी आपको यहीं पर देखने के लिए मिलेगा। चलिए बात करते हैं यूनेस्को क्रिएटिव सिटीज़ नेटवर्क के बारे में। तो यूनेस्को क्रिएटिव सिटी नेटवर्क को इस्टेब्लिश किया गया था 2004 में बाय दी यूनेस्को। इसके अंदर आपको 350 से भी ज़्यादा सिटीज़ देखने मिलेंगी, 100 से ज़्यादा कंट्रीज़ देखने मिलेंगी और इसका मुख्य उद्देश्य है एक कोऑपरेशन क्रिएट करना सिटीज़ के मध्य, ताकि जो क्रिएटिविटी है डिफरेंट डिफरेंट एरियाज़ में उसको यहाँ पर प्रमोट किया जा सके और अर्बन सस्टेनेबल डेवलपमेंट क्रिएट किया जा सके। और जब हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल की बात करें तो आप याद रखिएगा हम इलेवेंथ नंबर गोल की बात कर रहे हैं, which is the sustainable cities and communities. इसके अंदर सेवन क्रिएटिव फील्ड्स को इन्वॉल्व किया गया है, like craft and folk art, media art, film, design, gastronomy, literature and music. और इसी के साथ आप देखेंगे इंडिया में ये लिस्ट कंप्लीट हो जाती है, ऑलमोस्ट सारी कैटेगरी में इंडिया को यहाँ पर डेजिग्नेट किया जा चुका है। चलिए talking about the mains question of the day, पहला क्वेश्चन आपको देखने मिलेगा बायोस्फीयर रिजर्व्स को लेके और दूसरा आपको देखने मिलेगा United Nation adaptation gap reports. So what all you have to do, आपको यहाँ पर करेक्ट आंसर लिखना है, click the photograph and upload it on our website. We will see, we will check and we will definitely get back to you कि आपको क्या इंप्रूवमेंट करने की आवश्यकता थी। So thank you for watching this video. Do not forget to hit like button, comment your valuable feedback and also press the subscribe button to never miss any updates. Thank you and see you tomorrow.